Bigg Boss season 17 के घर के अंदर अपकमिंग एपिसोड जो है काफी ज्यादा जो है वो इंटरेस्टिंग आने वाला है। तो आज हम आप सभी दर्शकों को अपकमिंग एपिसोड में क्या होगा ये बातें पूरे विस्तार से बताएंगे दोस्तों। लेकिन इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel Quick TV News को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो सबसे पहले Quick Tv News को आप सब्सक्राइब करना ना भूलिए बिल्कुल भी। टॉर्चर टास्क का डे वन पूरी तरह से समाप्त हुआ, जहां पर मुनव्वर फारूकी, अभिषेक कुमार और साथ ही साथ मनारा चोपड़ा, अरुण जी जो हैं वो पूरी तरह से यहां पर, अ, परफॉर्म करते हुए नजर आए टॉर्चर टास्क के डे वन को। अब इसके बाद डे टू आया और डे टू में टीम बी को जो है यहां पर पूरी तरह से टॉर्चर सहना था। टीम ए जो है यहां पर वो लोगों को टॉर्चर करना था टीम बी को। अब यहां पर बिग बॉस के मेकर्स ने सबसे बड़ा जो ट्विस्ट है वो लेकर आए। अब वो ट्विस्ट क्या है ये बात आपको बताते हैं। तो आपको बताना चाहते हैं दोस्तों, विक्की जैन, अंकिता लोखंडे, साथ ही साथ ईशा मालविया और आयशा खान जो है उनकी बुरी तरह से जो है, अ, टॉर्चर से जो है बुरी तरह से जो है उनकी हालत जो है वो खराब होने लगी। अब ऐसा भी हम कह सकते हैं। और यहां पर बिग बॉस के मेकर्स ने भी सबसे बड़ी चाल चली। अब विक्की ने क्या चाल चली वो बताते हैं आपको। विक्की ने मसाला से भरे बकेट के जो है पूरी तरह से छुपा दिया। जी हाँ, मसाला से भरे बकेट को छुपा दिया और साथ ही साथ कहां छिपाया तो कैमरों के पीछे जो है उन्होंने छिपाया और ये बात जो है वो पता चल गया मुनव्वर फारूकी को। अब यहां पर बिग बॉस के मेकर्स, आ, के कैमरों के सामने जो है मुनव्वर जो है, आ, यहां विक्की से बुरी तरह से लड़ पड़े, बुरी तरह से यहां पर झगड़ पड़े। इसके बाद आपको बताना चाहते हैं दोस्तों, यहां पर यह हुआ। दूसरी तरफ आपको बताना चाहते हैं यहां पर बिग बॉस के मेकर्स ने भी यहां मनारा चोपड़ा को जो है फाइनलिस्ट बनाना चाहते थे और मनारा चोपड़ा टीम ए की सदस्य थी। अब यहां पर टीम ए नॉमिनेट होती या तो टीम बी नॉमिनेट होती, तो यहां पर बिग बॉस के मेकर्स ने फैसला जो है पूरी तरह से सौंप दिया टीम बी पर, क्योंकि टीम ए जो है मसालों को छुपाते हुए नजर आई, अ, पूरी तरह से सामानों को चोर-, छुपाते हुए नजर आई। तो यहां पर बिग बॉस के मेकर्स के अकॉर्डिंग जो है टीम बी ने जो किया वो गलत किया। अब टीम ए को फैसला लेना था कि उन्हें करना क्या है या फिर नहीं करना। तो यहां पर टीम ए ने क्या फैसला लिया, टीम ए यानी कि मुनव्वर फारूकी, साथ ही साथ अभिषेक और यहाँ पर जो हमारी मनारा चोपड़ा हैं, अरुण जी हैं, उन्होंने ये फैसला लिया कि वो टीम बी को नॉमिनेट करेंगे। टीम बी को वो नॉमिनेट करेंगे और रीज़न जो है उन्होंने यही बताया कि उन लोगों ने मसाला चोरी की, छिपाया और ये रीज़न बताते हुए उनको डायरेक्ट नॉमिनेट कर दिया, डिस्क्वालीफाई कर दिया टॉर्चर टास्क से, और टॉर्चर टास्क जो है वो हुआ ही नहीं। अब ऐसा क्यों हुआ तो बताना चाहते हैं दोस्तों, अभी नॉमिनेट कौन-कौन है? आयशा है, विकी है, अंकिता है और साथ ही साथ यहाँ पर जो ईशा मालवीय हैं वो हैं। अब ईशा मालवीय तो सेफ हो जाएंगी, अंकिता भी सेफ हो जाएंगी। खतरे की घंटी किस पर बजेगी? खतरे की घंटी यहाँ पर बजेगी विकी पर। खतरे की घंटी जो है यहाँ पर मतलब पूरी तरह से लटकने वाली है आयशा पर। और अगर हम टीम ए की बात करें तो मनारा और मुनव मनारा और अरुण जी जो हैं वो नॉमिनेट हो जाते हैं। तो यहाँ पर आपको बताना चाहते हैं दोस्तों, बिग बॉस के मेकर्स को मनारा को सेव करना था और अरुण जी भी सेफ हो ही जाते। तो बिग बॉस के मेकर्स को यहाँ पर निकालना किसको था? यहाँ निकालना था आयशा को, विकी को निकालना था। टॉप फाइव की रेस में तो इन्हें देख ही नहीं रहे हैं, तो ये इन्हें जो है वो निकालना चाहते हैं बिग बॉस के मेकर। बिग बॉस के के घर के अंदर ये फैसला जो है टीम ए ने ले लिया। अब टीम ए ने जो फैसला लिया वो सही है या गलत, आपके अकॉर्डिंग क्या लगता है आपको? कमेंट के ज़रिए ये बात आप हमें अपने कमेंट के ज़रिए, कमेंट सेक्शन के ज़रिए ज़रूर बताएं। तब तक के लिए बने रहे हमारे यूट्यूब चैनल के साथ। Quick Tv News की रिपोर्ट। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो चैनल को आप सब्सक्राइब करना ना भूलिए बिल्कुल भी। आज के खास रिपोर्ट में बस इतना ही।